तो गाइज़ जो आज की यूट्यूब वीडियो है ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। कई बार क्या होता है, हमारे स्मार्टफोन के अंदर लिमिटेड डेटा होता है। जैसे कि आप लोगों को पता होगा, सारे लोगों के घरों में वाईफाई अवेलेबल नहीं है और काफ़ी ज़्यादा लोग जियो सिम कार्ड्स का यूज़ करते हैं, जहाँ पर आपको daily one G B, one point five G B data मिलता है। और आज के टाइम में जैसे कि लॉकडाउन चल रहा है और इस टाइम पर हम ज़्यादातर काम ऑनलाइन करते हैं तो हमारा डेटा काफ़ी जल्दी चले जाता है। कई बार हमें काफ़ी सारे काम करने होते हैं, जैसे ऑनलाइन क्लासेस लेनी होती हैं, यूट्यूब वीडियोस देखनी होती हैं, मूवीज़ देखनी होती हैं, सारा काम नेट के थ्रू होता है और इतने कम डेटा में हमारा जो नेट है वो काफ़ी जल्दी वेस्ट हो जाता है, काफ़ी जल्दी एग्जॉस्ट हो जाता है। तो आज की वीडियो काफ़ी जो है इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर आपके पास एक सैमसंग का फ़ोन है तो यहाँ पर आप अपना काफ़ी डेटा सेव कर सकते हैं। इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके पास M21 है, M31 है, M31s है या M51 है, जो भी सैमसंग का डिवाइस हो, ये ट्रिक सब में काम करने वाली है। और इस ट्रिक को यूज़ करना भी काफ़ी सिंपल है। आप लोगों को कुछ भी नहीं करना, सबसे पहले आप लोगों को सेटिंग्स के अंदर जाना है। सेटिंग्स के अंदर जो आपको सबसे पहला ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा जो कि है कनेक्शंस। यहाँ पर आप देख सकते हैं हर सैमसंग के फ़ोन में सबसे पहले आपको कनेक्शंस देखने के लिए मिलेंगे, तो आपको कनेक्शंस पर टिक कर देना है। कनेक्शंस पर टिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको एक नया ऑप्शन नज़र आएगा, डेटा यूजेज। तो डेटा यूजेज के थ्रू ही हम इस ट्रिक को जो है यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको डेटा यूजेज के अंदर जाना है। तो डेटा यूजेज के अंदर आप जैसे ही जाओगे, सबसे पहले यहाँ पर ही आपको दिखाएगा कि आपने कितना डेटा जो है यहाँ पर यूज़ किया। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे M21 में मैंने काफ़ी कम डेटा यूज़ किया है और उसका रीज़न ये है कि मेरे घर में वाईफाई लगा हुआ है तो सारा काम जो है मैं वाईफाई से ही करता हूँ, मुझे मोबाइल डेटा की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ती, इसलिए यहाँ पर मैं काफ़ी कम डेटा यूज़ कर पाता हूँ। तो सबसे पहले आप लोगों को एक डेटा सेवर देखने के लिए मिलता है। ये काफ़ी अच्छा काम करता है पर ये परफेक्ट नहीं है, ये आपका अच्छे से डेटा सेव नहीं कर पाएगा। अगर आपको काफ़ी ज़्यादा डेटा सेव करना है तो आप नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिए और आपको एक नया ऑप्शन दिखाई देगा, अल्ट्रा डेटा सेविंग मोड। देख सकते हैं आप यहाँ पर आप ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है और ये ऑप्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको सबसे पहले अल्ट्रा डेटा सेविंग मोड के अंदर जाना है, फिर इसके बाद आप लोगों को इसे इनेबल कर देना है। इसे इनेबल करने के बाद क्या-क्या चीज़ें होंगी वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले जो आपके बैकग्राउंड में ऐप्स होते हैं वो आपका फालतू में डेटा कंज्यूम करते रहते हैं, चाहे वो फेसबुक हो, व्हाट्सएप हो, तो ये उनको जो है बिल्कुल डेटा देना बंद कर देता है। और कई बार ऐसा होता है कि हमारे बैकग्राउंड में फेसबुक या व्हाट्सएप रन नहीं कर रहे होते, वो बस हमारी ऐप लाइब्रेरी में होते हैं, पर फिर भी वो डेटा कंज्यूम करते रहते हैं। जी हाँ, ये ट्रुथ है। तो इसके थ्रू जो है आप यहाँ पर काफ़ी डेटा सेव कर पाएंगे। और अगर आप चाहते हो कि किसी ऐप को जो है डेटा देना बंद ना करें तो यहाँ पर आप वो जो ऐप है उसको सेलेक्ट कर सकते हो, उस ऐप का जो है डेटा यहाँ पर एक कट नहीं करेगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है और किस किस ऐप ने कितना डेटा यूज़ करा ये आपको वो भी बताता रहेगा। तो उसके थ्रू जो है आप लोग जज कर सकते हो कि आपका कौन सा ऐप सबसे ज़्यादा डेटा यूज़ कर रहा है। और अगर वो आपका ऐप काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, आपके लिए यूज़फुल है, तो आप उस ऐप को रखिए, वरना आप उस ऐप को डिलीट भी कर सकते हैं।
इसी के साथ में यहाँ पर अल्ट्रा डेटा सेविंग मोड के कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं, जैसे कि कई बार आप कुछ वेबसाइट्स ओपन करोगे तो वहाँ पर आपको फुल कंटेंट देखने के लिए नहीं मिलेगा, हो सकता है कुछ इमेजेस या वीडियोस अवेलेबल ना हो। कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपका डेटा सेव किया जाता है। जब आप मीडिया कंज्यूम करोगे तो वहाँ पर क्वालिटी को कम कर दिया जाता है, इसके थ्रू भी डेटा सेव होता है। यहाँ पर आपको काफ़ी जगह कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, पर at the end of the day आपके पास काफ़ी डेटा बचेगा जिससे आप अपना काफ़ी काम कर सकते हो। अगर आपके पास लिमिटेड डेटा है तो मैं आपको बिल्कुल रिकमेंड करूँगा कि आप इस ऑप्शन को ज़रूर यूज़ कीजिए, इससे आप फ़ायदे में रहोगे। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है तो एक लाइक तो बनता है। और अगर आपको ऐसी टेक वीडियोस देखना पसंद है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे टेकी, स्टे कनेक्टेड।